दोस्तों, पिछली shimla यात्रा के दौरान मैं कालीबाड़ी मंदिर के दर्शन नहीं कर पाया था और इस shimla ट्रिप पर मैंने सोच लिया है कि आप लोगों को अपने साथ ले करके ज़रूर चलूँगा कालीबाड़ी मंदिर, और मैं आ पहुँचा हूँ इस मंदिर के परिसर में। आज के इस वीडियो में मैं आपको मंदिर के बारे में इतिहास भी बताऊंगा, इसका महत्व भी बताऊंगा और साथ में क्यों आपको shimla लोकल साइट सीइंग के दौरान कालीबाड़ी मंदिर ज़रूर आना चाहिए। अगर आप एक श्रद्धालु हैं तो आपके लिए ये प्रमुख केंद्र है और अगर आप एक पर्यटक हैं तो आपके लिए यह एक पर्यटन का मुख्य केंद्र भी हो सकता है और आप काली माँ के दर्शन कर आप आशीर्वाद भी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं ये बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव ब्लॉग कालीबाड़ी मंदिर shimla के बारे में। इससे पहले अगर आपने YTBHARAT channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह के बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव मेरे साथ यात्रा पर चलने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, साथ ही में लगे बेल आइकन को दबाएं, ऑल को सेलेक्ट करें और हमेशा YTBHARAT channel पर बने रहें। दोस्तों, सन 1823 में एक बंगाली ब्राह्मण रामचरण ब्रह्मचारी द्वारा निर्मित कालीबाड़ी मंदिर का इतिहास shimla जितना ही प्राचीन है। शुरुआती दिनों में यह मंदिर लकड़ी का हुआ करता था। बाद में इसका निर्माण 1845 में ईंट पत्थरों की एक इमारत के रूप में करवा दिया गया, जो बहुत ही सुंदर देखने में लगती थी और आज भी वही स्वरूप बना हुआ है। इसका निर्माण तब की ब्रिटिश सरकार द्वारा करवाया गया। 1902 में बंगाली श्रद्धालुओं ने मिलकर के एक ट्रस्ट का निर्माण किया और उस ट्रस्ट का निर्माण ही इस मंदिर के सारे कार्यक्रमों को देखता था। shimla का कालीबाड़ी मंदिर हिंदू श्रद्धालुओं, खास करके बंगाली भक्तों में बहुत ही प्रचलित है। माल रोड से इसकी दूरी मात्र 1.5 किलोमीटर है। रास्ते में आपको बहुत ही मनोरम दृश्य देखने को मिल जाते हैं। माल रोड की एलआईसी बिल्डिंग पर पहुंच करके आप किसी से भी कालीबाड़ी मंदिर का रास्ता पता लगा सकते हैं। बिल्कुल सीधा ही रास्ता है, आप सीध में चलते चले जाइए और आपको लगभग 1.5 किलोमीटर बाद कालीबाड़ी मंदिर के दर्शन हो जाएंगे। नवरात्र के दिनों में यहाँ श्रद्धालुओं की संख्या बहुत बढ़ जाती है। मंदिर में महाकाली की बहुत ही अलौकिक मूर्ति स्थापित है। मंदिर परिसर से आप shimla के प्रमुख पर्यटक केंद्रों का भी आनंद ले सकते हैं। मंदिर परिसर में शंकर भगवान का एक मंदिर भी है, जहाँ के दर्शन करके आपकी यात्रा कालीबाड़ी मंदिर के लिए पूरी हो जाती है। आप भी यदि shimla आने के बारे में सोच रहे हैं तो कालीबाड़ी मंदिर को अपनी लिस्ट में शामिल कर लीजिए, दर्शन करिए और यहाँ के अद्भुत और अलौकिक नज़ारों को देख करके ऐसी आपको फीलिंग होगी कि मानो आप स्वर्ग में आ गए हों। मिलते हैं YTBHARAT के इसी तरह की बहुत ही अगले इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।
Subscribe कीजिए YTBHARAT channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो, और वो भी बिल्कुल फ्री में।